Maharashtra में इन दिनों चुनावों का माहौल गर्म है। तमाम नेता जो है वो संबोधन और रैलियां कर रहे हैं, एक दूसरे पर निशाना भी साध रहे हैं, साथ ही साथ मुद्दों की बात भी हो रही है। और इस वक्त हमारे साथ एक खास मेहमान मौजूद है। इनके बारे में मैं आपको बता दूं कि जब विद्या ठाकुर यहाँ से जीती थी तभी भी पूरी तरीके से इन्होंने उसको सपोर्ट किया था। उसके बाद फिर एकनाथ शिंदे की शिवसेना में, क्योंकि काफी ज्यादा मैं अगर कहूँ कर्म और कांड, कांड की बात आती है तो इनका नाम यहाँ पर जरूर आता है। हालांकि मैं इंटरव्यू में कह रहा हूँ ये बात, इनके सामने ही कह रहा हूँ, तो वो हमारे साथ मौजूद हैं और कट्टर हिंदुत्व का चेहरा है। और जब शिवसेना एक हुआ करती थी तभी भी ग्राउंड लेवल पे, पूरे लेवल पे वो काम करते थे। फिर जब एकनाथ शिंदे अलग हुए अपनी शिवसेना के साथ में, तो सिर्फ हिंदुत्व के नाम पर जो बात हो रही थी उस नाम पर वो अलग होकर शिंदे साहब के साथ में आ गए। सर, बहुत सारी बातें हैं वैसे आपके बारे में बताने के लिए, लेकिन शायद अगर मैं बोलता रहूंगा तो फिर मैं सवाल जवाब नहीं कर पाऊंगा। तो मिलिंद सर, सबसे पहले आप मिलिंद कापड़े जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये जो पूरा एरिया है गोरेगांव की अगर हम बात करें, हमने देखा कि जब भी कोई कैंडिडेट यहाँ खड़ा होता है, चाहे वो देसाई साहब हों या फिर जी विद्या ठाकुर की हम बात कर रहे हैं, आपका हाथ सर हमेशा रहा है, हमने देखा है हमेशा लोगों से मिलते जुलते रहते हैं। इस बार का चुनाव सर बहुत अलग है। पहले जब शिवसेना एक होती थी तो आप शिवसेना से ही रहते थे, लेकिन इस बार शिवसेना के सामने शिवसेना है, ncp के सामने ncp है। तो ये बड़ा, मतलब जनता के लिए नहीं, आप लोगों के लिए बड़ा अजीब सी स्थिति नहीं हो गई है?
सबसे पहले तो मैं आप जैसे पत्रकारों का मैं मनपूर्वक अभिवादन व्यक्त करना चाहूँगा कि आपके माध्यम से हमारे जैसे लोगों के विचार आप समाज तक पहुंचाने का ये जो प्रयास प्रयत्न जो कर रहे हो, उसके लिए तहे दिल से आप लोगों का धन्यवाद। और रहा सवाल गोरेगांव का, गोरेगांव मेरी कर्मभूमि है, गोरेगांव मेरी जन्मभूमि है और मैं ये हृदय से कहता हूँ कि माझे गोरेगाव, आपलं गोरेगाव, आमचं गोरेगाव ऐसा नहीं बोलता हूँ, माझं गोरेगाव, मेरा गोरेगाव, मतलब हर गोरेगांव के हर रहिवासियों को, हर व्यक्ति को मैं ये बोलना चाहूँगा कि आपलं गोरेगाव, आमचं गोरेगाव ये नहीं बोलना चाहिए, बोलना चाहिए माझं गोरेगाव। और जिस दिन ये हृदय से हम बोलते हैं कि ये मेरा है, ये गोरेगांव मेरा है, तब उस विषय में हमारी भूमिका अलग तरीके से बहना शुरू हो जाती है कि मेरा यदि है, ये हृदय मेरा है, ये आँख मेरी, ये नाक मेरा, ये मेंदू मेरा है, ये हाथ मेरा है। तो जिस प्रकार हम हमारे शरीर का बहुत अच्छी तरीके से पालन पोषण करते हैं, हम खाना खाते हैं उसके लिए कि शरीर सही रहे, दवाई खाते हैं उसके लिए कि शरीर सही रहे, उसी प्रकार हम विचार भी खाते हैं कि हमारा मेंदू सही रहे। उसी प्रकार जब मेरा गोरेगांव मैं बोलता हूँ तो गोरेगांव को भी मैं मेरे शरीर की तरह मानता हूँ कि हर गोरेगांव का हर कोना, गोरेगांव का हर काम उसी ढंग से चले जैसे मैं मेरे शरीर को बहुत तरोताज़ा रखता हूँ, स्वस्थ रखता हूँ, अच्छा रखने की कोशिश करता
जी। सर, इस बार जैसे कि मैंने आपसे पूछा कि बड़ा अलग सा चुनाव है, अजीब सा चुनाव है और कई लोग ये भी कह रहे हैं कि आखिर लड़े तो लड़े किससे? पार्टी के नेता इधर भी हैं, वही पार्टी के नेता उधर भी है, फिर वो कल इधर चले जाते हैं, हम उधर चले जाते हैं, तो बड़ी अजीब सी स्थिति नहीं हो गई आप लोगों के लिए?
हूँ। एक बहुत मज़ेदार किस्सा आपको मैं बताना चाहूँगा गोरेगांव का। गोरेगांव में 2017 में समीर देसाई को, समीर देस, समीर भाई देसाई को टिकट दी गई और वो टिकट किससे दी गई? भाजपा की तरफ से दी गई। उस समय मैंने भी, मैंने विरोध किया था। भाजपा की तरफ से टिकट दी गई, जबकि कांग्रेस के समीर भाई देसाई, इन्हों ये मतबगार नेता थे कांग्रेस के। अच्छा, कांग्रेस से जब वो भाजपा में गए तो एक ही दिन में उनका क्या सेक्युलरवाद खत्म हो गया क्या? ऐसा भाजपा लोगों को लग रहा था। भाजपा के बोलने के बजाय, देखिए मैंने दस बार मेरे इंटरव्यू में कहा मैं भाजपा का विरोधी नहीं हूं। मैं यहाँ पे जो ठाकुर अपनी मनमानी कर रहा है, ठाकुर मियाँ बोलता हूं मैं उसको, ठाकुर मियाँ जो अपनी मनमानी कर रहा है ना, मैं उसका विरोधी हूँ। ठाकुर मियाँ ने क्या किया, समीर भाई देसाई को टिकट दी। अब उनको अगर टिकट दे रहे तो वो तो वो तो लड़ेंगे ना, पर आपको समझना चाहिए ना आप किसको टिकट दे रहे हो। अच्छा, उस समय समीर भाई देसाई ये कांग्रेस से जब BJP में आए तो BJP वाले नाचने लग गए, टिकट मिल गई समीर भाई को, टिकट मिल गई समीर भाई को, टिकट मिल गई। और समीर भाई जो सेक्युलरवादी थे, समीर भाई जो कांग्रेसी थे, वो एक ही दिन में असली हिंदू बन गए, असली हिंदू बन गए समीर भाई। और आज जब समीर भाई BJP के विरुद्ध में लड़ रहे हैं और BJP उबाठा से लड़ रहे हैं, तो समीर भाई आज जो उनके भाजपा के जो लोग हैं वो नकली हिंदू चिल्ला रहे हैं, नकली हिंदू, नकली हिंदू। अरे मतलब आप ठाकुर मियाँ ने यदि उन किसी को टिकट दी तो वो असली हिंदू, ठाकुर मियाँ के लिए किसी ने काम किया तो वो असली हिंदू, और ठाकुर मियाँ के किसी ने विरोध में काम किया तो वो नकली हिंदू। मतलब ये हिंदुत्व का सर्टिफिकेट देने के लिए बैठे ठाकुर मियाँ। तो ये जो गोरेगांव में हो रहा, इसके लिए मैंने आवाज उठाई, डंके की चोट पर मैंने आवाज उठाई कि मनमानी नहीं चलेगी। आप दो बातों को एक साथ नहीं जोड़ सकते हो। आप विधर्मी और मुसलमान, इसको आप जोड़ नहीं सकते हो। मैं मुसलमान विरोधी नहीं हूं, कल भी नहीं था, आज भी नहीं और अगले, अगली बार भी नहीं रहूंगा। मैं विधर्मी विरोधी हूं, मैं हिंदू का जो द्वेष करता है उसका विरोधी हूं। और ठाकुर मियां, ये मैं सिद्ध करूंगा, ये प्रमाण है मेरे पास, ठाकुर मियां ये हिंदू विरोधी है, इसके लिए मैं विरोध करता हूं। हिंदुत्व का काम पिछले पांच साल में ठाकुर मियां ने क्या किया? हिंदुत्व के लिए क्या किया ठाकुर ने? संघ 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 चिल्लाता है, विश्व हिंदू परिषद चिल्लाता है, बजरंग दल चिल्लाता है, दुर्गा वाहिनी या और भी हमारे संघ के आयाम है उसके लिए चिल्लाता है। एक कार्यालय बताओ गोरेगांव में, एक कार्यालय विश्व हिंदू परिषद का दिया है, एक कार्यालय संघ के लिए बनाया है, एक कार्यालय बजरंग दल का या दुर्गा वाहिनी का या मातृशक्ति का बनाया है। एक कार्यालय, भाजपा ने एक कार्यालय के लिए मदद नहीं की, एक हिंदुत्ववादी कार्यक्रम के लिए भाजपा ने मदद नहीं की। अरे मैं आपको बताता हूं, आप पत्रकार हो ना, ये फैलाओ कि जब ही 22 जनवरी को जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ, कहां पर? अयोध्या में जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ, पूरे देश में जल्लोष था। मैं तो वहां था, अयोध्या में था उस समय, पूरे देश में जल्लोष था। हर एक व्यक्ति लगा हुआ था राम राम का स्वागत करने में, हृदय से लगा हुआ था, मन बुद्धि सब शरीर से लगा हुआ था राम का स्वागत करने में, राम मंदिर का उद्घाटन जब ही हुआ था। और ये ठाकुर मियां वीनस कल्चरल ग्राउंड में, इतने से ग्राउंड में पूरे गोरेगांव विधानसभा का वहां पर कार्यक्रम कर रहा है।
जी। सर वैसे आप लोग तो गठबंधन में है तो कहीं इस चीज़ को लेकर के ऊपर बात नहीं होती जो छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं ग्राउंड लेवल पे कि उसको सॉर्ट आउट कैसे किया जाए? <laughs> क्योंकि लगातार दो ढाई सालों से हमने देखा कि लगातार साथ में ही चल रहे हैं अभी तो आप लोग।
देखो, ये मीडिया में बताने वाली बात नहीं है, बट मैं आज बोलना चाहूंगा, दिल खोल से बोलना। आपको मैं बताना चाहूंगा, विद्या ठाकुर मैडम की टिकट, ठाकुर मियां की टिकट काट चुके थे। इस बार ये तय हो गया था कि इनको टिकट नहीं मिलनी चाहिए, परंतु ये क्या करते हैं, ये और अपना सोर्स लगाने का प्रयत्न करते हैं और महाराष्ट्र के वरिष्ठ पदाधिकारियों को काट कर ये डायरेक्ट केंद्र में बात करने की कोशिश करते हैं और कहीं प्रमाण पर, कहीं पैमाने पर ये यशस्वी भी हो जाते हैं।
हम्म।
और जब महाराष्ट्र में जब मैंने बात की, महाराष्ट्र के वरिष्ठों से ही, मतलब बहुत सारे वरिष्ठों से मैंने बात की, तो वरिष्ठों का ये कहना है कि इसका अहंकार एक बार गिरने से, एक बार पराजय होने से ही ठीक होगा।
हम्म।
इनका अहंकार जो इतना परम सीमा पे चढ़ा हुआ है कि ये महाराष्ट्र के पदाधिकारियों को तो गिनते ही नहीं है, ये डायरेक्ट केंद्र के पदाधिकारियों को गिनते हैं। भाजपा के केंद्र के पदाधिकारी इनके इनके गॉडफादर है, तो महाराष्ट्र के पदाधिकारियों को तो ये गिनते ही नहीं। और महाराष्ट्र के पदाधिकारियों के न गिनने कारण ये एक महाराष्ट्र के पदाधिकारियों में, भाजपा के महाराष्ट्र के पदाधिकारियों में एक अस्वस्थता है।
हम्म।
और उनका ऐसा मानना है कि एक बार अगर ये गिरता है, एक बार इनका अगर पराजय होता है, तो इनकी जितनी भी हेकड़ी है, इनका जितना भी अहंकार है, वो सारा निकल जाएगा।
अगर हम बात कर लें सर, अगर थोड़ा सा मैं <clears throat> दूसरी तरफ ले जाना चाहूँगा आपको, अभी लाडली बहन योजना की बहुत बात हो रही है सर, और कई बार आपने देखा कि तीनों ही जो गठबंधन है उनको ये लग रहा है कि शायद ये जो महा लाडली बहन योजना है इससे लोकसभा चुनाव में जो रिजल्ट आए थे उससे फर्क पड़ेगा और विधानसभा चुनाव में थोड़ा हमारे फेवर में चीज़ें जाएंगी। तो कैसा आपको दिख रहा है सर, क्योंकि हमको जो रिजल्ट मिलती है या सर्वे देख रहे हैं वो तो अलग आ रहा है, आप लोगों को क्या फीडबैक मिल रहा है?
सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहूंगा कि लाडली बहन योजना में अधिक से अधिक महिलाओं को फायदा हुआ है, बहुत सारा फायदा हुआ है और महिलाओं ने अप्रिशिएट किया है, महिलाओं ने वो स्वीकृत किया है, महिला ने महिलाओं ने वो स्वीकार किया है कि जो भी महाराष्ट्र सरकार ने किया है वो सराहनीय है, वो प्रशंसनीय है और आने वाले समय में इसका बहुत बड़ा फायदा महाराष्ट्र सरकार को होगा।
जी बिल्कुल, ये तो बिल्कुल अलग ही बात हमें मालूम चली यहाँ पहुँचने के बाद। सर वैसे हमने देखा कि कई सारी सीटें हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा उलझन है। शायद उलझन की वजह वाजिब भी है क्योंकि सब एक ही पार्टी के नेता हैं जो अब अलग-अलग हो चुके हैं। सर आखिरी सवाल आपसे जानना चाहेंगे, सर्वे हमने देखा एक नहीं बल्कि 2-3 सर्वे ऐसे आए जिसमें दिखाया गया कि एमवीए कहीं ना कहीं बढ़त उसको मिल रही है और ये चीज़ सर्वे में आया है और 1-2 सर्वे हमने देखे उसमें पढ़े, तो ये सर्वे आपके पास भी आते होंगे, आप लोगों की आपस में बातचीत भी होती होगी कि कैसे इसको टैकल करना है, क्योंकि सर्वे आने पर कुछ ना कुछ चिंता की लकीरें तो आती हैं।
देखो, इसमें छः और नौ का फर्क है।
जी।
छः और नौ समझते हो आप? अगर यदि मैंने देखा तो वो छः दिखाई देगा और वही छः यदि आपने देखा तो आपको नौ दिखाई देगा। ये छः और नौ का फर्क है। तो आप नौ देख रहे हो, मैं छः देख रहा हूँ। यदि आपके पास कुछ बातें आई तो शायद आपको ऐसा लगेगा कि एमवीए की सरकार बढ़त में, मेरे पास कुछ बातें आई तो मुझे ऐसा लगेगा कि युति की सरकार बढ़त में। तो मैं तो युति का आदमी हूँ, मैं तो दावा ठोक कर कहूँगा, मैं तो सौ प्रतिशत ये कहूँगा कि मेरे पास जो सर्वे आया है उसमें यही दिखाई दे रहा है कि युति की सरकार ही इस महाराष्ट्र में बनेगी।
बिल्कुल sir, thank you so much हमसे बात करने के लिए। और जैसा कि हमने देखा कि एमवीए गठबंधन है, अपने दावे हैं, एनडीए गठबंधन है, उनका अपने दावे हैं, लेकिन 20 नवंबर को जब महाराष्ट्र की जनता वोट करने उतरेगी, 288 सीटें और एक ही चरण में होने वाला है मतदान, यानी बहुत ज्यादा लंबा समय इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और 23 तारीख को है काउंटिंग। तो लगातार जो जानकार भी कह रहे हैं कि बहुत सारा खेल जो हम कहते हैं वो महाराष्ट्र के चुनाव के बाद होने वाला है और हमारी भी नजरें उसी पर है। और जैसा कि दावे हो रहे हैं, दावों के बाद किसके दावे सही बैठते हैं इसका भी हमें जानकारी मिल जाएगी। ज्यादा दिन समय बचा नहीं, मुश्किल से 15-16 दिन का, अ, सिर्फ बचे हुए हैं, तो इंतजार लंबा नहीं करना पड़ेगा। हमारी नजरें लगातार बनी हुई हैं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, फिर लौटेंगे तो बात करेंगे किसी बड़ी खबर पर, किसी बड़े मुद्दे पर। तब तक आप देखते रहिए 4PM। नमस्कार।